आप देख रहे हैं आस्टो हिलिंगर मैं हूँ आपका होस्ट मिर्जा हमजा आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका 14 अक्तूबर कैसा रहेगा दिन सौंवार कैसा रहेगा तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नहे हैं अभी सब्सक्राइब क्लिक करें और विएल आइकन को प्रेस करें ताके हमारी ने आने वाली वीडियो शबसे पहले आप तक पहुंच सकें साती साथ आप हमारे ре फेसएबग को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टागराम पर भी फॉलो कर सकते हैं जिनके की सरे आपको नीचे विल जाएगे बहुत बड़े जगड़े तो नहीं होंगे मगर मामूली तोर पर ना मुनासिब सुर्तिहाल का सामना करना पड़ सकता है अपने मुआमलत के हवाले से अक्सर उकात आप काफी ज्यादा डाराइक्ट हो जाते हैं आज अपने मजाज और मुआमलत के बारे में खास एक्दामात करने के लिए त्यार नहीं रहेंगे लेकिन बहुत ज्यादा परिशान नहों मुआपत के मुआमलत में खास मौकें आपको मिलेगे इस बात पर यकीन रखें के आपके जो भी एहसासात हैं वो खालिस होने चाहिए तब ही आप कुछ कर सकते हैं बुरज सौर मुस्तक्बिल के हवाले से आप के लिए बेतरीन वक्त है जो भी सिम्मत की तरफ आप बढ़ेंगे असानिया ही पैदा होंगी कारोबार को आगे बढ़ाने के लिए आपको सबर से काम लेने की जरूरत है तब ही आप अपने लिए मुस्बत इकदामात को फरोग दे सकेंगे आप आज उन लोगों में शामिल होंगे जो के अपनी निजी और कारोबारी जिन्दगी को अलग अलग रखते हैं अपने मुआमलत को बेतर त्रीके से आगे बढ़ाएंगे मुस्बत अंदाज की ही वज़ा से जिन्दगी को बेतरी की जानब ले जाएंगे मुआपत के मुआमलत में तालुकात ही इस बुरज से मुस्लिक अफराद की पहली तरजी होंगे मुस्तक्बिल के हवाले से आप बेतर इकदामात कर सकेंगे बुरज जोज़ा इस बुरज से मुस्लिक अफराद बेचैन और मुस्तरब रहते हैं यही वज़ा है कि किसी भी काम को मुस्तक्खिल तौर पर करना आप के लिए मुश्किल हो जाता है और यही बेचैनी आपकी कारोबारी जिन्दगी में भी नजर आती है मुलाजमत करने वाले अफराद को अपने अंदर दूसरों को मुतासर करने वाली पूबी भी पैदा करनी चाहिए कारोबारी जिन्दगी में काफी ज्यादा मसरूफ होने की वज़ा से आप निजी जिन्दगी की तरफ बिलकुल भी परिशान ना रहे कारोबार के मसाइल को दूर करने में काफी ज्यादा मसरूफ रहेंगे अपने खुआबों को हासिल करने में सिर्फ एक ही चीज आ सकती है और वो है आपका अज़म अगर आप इसी तरहां से फोकस के साथ आगे बढ़ते रहे तो इन्शालला काम्याब हो जाएंगे बुरच सर्तान आप घूमने फिरने को तरजी देंगे और ऐसा करना भी चाहिए खुद को फ्रेश महसूस करने को तरजी देंगे नए लोगों से मिलें और अपने तजर्बात में अजाफा करें बहुत सी नई चीजे आप की जिन्दगी में शामिल होंगी अपने तजर्बात की वज़ा से अपने मुझूदा सुर्तिहाल को भी बेहतर बना सकते हैं मुझूदा सुर्तिहाल पर आप का पूरा कंट्रोल है लेकिन मुस्तक्बिल के बारे में सोचना भी बहुत जरूरी है अपने मुआमलत पर फोकस करने की कोशिश करें मुझूदा के मुझूदा लमहात आप के लिए खुशगवार यादे बन जाएंगे अगर आप अपने नए बिजनस को शुरू करना चाहते हैं तो आज के दिन आप को बेहतर मुआमलत मिल सकेंगे बुरच असद माली लिहाज से काफी ज्यादा फाइदा मन दिन साबित हो सकता है जो भी आमदनी आपने महफूज की थी या सरमाया कारी आप के लिए फाइदा मन साबित होगी और आप की पुजिशन को भी मुझूद करेगी अगरचे आप अपनी आमदनी को जाया करना नहीं चाहते हैं और इसको अपने लिए मफीद बनाना चाहते हैं इस बुरिष से मुझलिक अफराद को खास तौर पर अपनी सहत के बारे में मुधात अंदास अपनाने की जरूरत है महबत के मुआमलात में आपको खास तौर पर अपने तल्लक के बारे में मश्वरा हासिल करना चाहिए अपने तलुकात को इस वक्त छोड़ देना और कोई कदम आगे बढ़ाना आप के लिए परिशानी का बाइस बन सकता है बुरच सुमला खुद पर फोकस करने की जुस्तजू जारी रखें अपने मसाय को बढ़ाने और आगे बढ़ने के लिए आप की जिन्दगी में एक खुबसूरत तब्दिली आएगी अपने खुआबों को पूरा करने और चान बीन करने में आप आगे बढ़ रहें हैं और इसी तरहां एक खास पोजिशन को हासिल कर ही लेंगे इस बुरस से मुंसलिक अफराद वो लोग जो के फैसला करने की हालत में नहीं हैं अपनी रुहानी तरबियत को अमल में लाने की कोशिश करें निजे जिन्दगी में काफी ज्यादा इत्मिनान रहे गा लेकिन कुछ मुआमलत पर बहस मुबासों को खास तोर पर नजर अंदास करने की कोशिश करेंगे काम के हवाले से आपको पुरसकून रहने की जरूरत है बुरच मिजान इस बुरस से मुंसलिक अफराद अपने ख्यालाद पर कंट्रोल रखने की कोशिश करेंगे और इसके लिए आपको वर्जश करने का मश्विरा दिया जाता है तब ही अपने नजरियाद पर मुकमल तोर पर कंट्रोल कर सकेंगे आपका दिमाग सहत पर बुरे असरात मुरत्ब कर सकता है आप जो भी खुआब देख रहे हैं उनको अमली बनाने की कोशिश में इकदामात करने की जरूरत है अपने वज़दान पर बुरोसा करें ऐसा करने से आप मुकमल तोर पर अपने मसायल को हल कर लेंगे अपने काम को मुकमल करने में बिलकुल भी ना गबराएं और काम करते रहें मुस्तक्बिल के हवाले से आप एक नया बिजनश शुरू कर सकेंगे अपनी माली जिन्दगी में वाज़या तोर पर बेहतरी देखेंगे बुरच अक्रब सियारवी महरकात और सितारों की पोजीशन आपके एतमाद को बहाल करेंगे ऐसा करने से आप शानदार नताइच हासिल कर सकतेंगे अपनी जिन्दगी में कुछ नए और बिलकुल मुक्तलिफ एकदामाद करने के लिए तियार रहेंगे आपका एतमाद मुकमल तोर पर आपके लिए फाइदामन होगा लेकिन अखराजात के हवाले से आपको मौतात रहने की जरूरत है आपका एतमाद मुकमल तोर पर ज्यादा जजबाती और इश्तियाल अंगेज भी हो सकता है महबत के मुआमलात में आपको गलत फहमियों का एक इशारा मिल सकता है जिसकी वज़ा से आप अपने मौहिदों को सर अंजाम देना मुश्किल कर लेंगे लेकिन कारोबारी लिहास से ताखीर शुदा काम खुद बाखुद हल होना शुरू हो जाएंगे बुरच कौस काम के हवाले से काफी ज्यादा बोज रहेगा लेकिन कुदर्ती तोर पर आप में जो सिलाहियते हैं उन पर भरोसा करके अपने काम को शानदार बनाते हैं आप जो भी मेहनत कर रहे हैं उसके लिए आपको यकीनी तोर पर इनाम दिया जाएगा ये वक्त आप के लिए काफी ज्यादा खुश किस्मत रहेगा तलुकात को फरोग देने के लिए ये बेहतरीन वक्त है लहाजा पुर सुकून रहते हुए इकदामाद करते रहे हैं वो लोग जिन की शादी शुदा जिन्दगी बेहतर नहीं थी अब बेहतरी की तरफ बढ़ रही है मुस्तक्बिल के हवाले से आप काफी ज्यादा जिमेदारियों में डाले जाएंगे बुरच जद्दी आपको तमाम चैलेंजिस का सामना करते हुए मौामलत को हल करने की जरूरत है माजी में जिन भी परिशानियों का आपको सामना करना पड़ रहा था उनको असानी से हल कर लेंगे आपकी जिन्दगी में जितनी भी खामिया हैं उनको दूर करने की कोशश करें मुप्बत के मुआमला में खौफ और आपकी कमजोरी की वज़ा बन सकता है आपको मश्वरा दिया जाता है के अपने खौफ से बाहर निकले और सही तरहां से इकदामात करें आर्टस्ट और डिजाइनर के लिए ये बेहतरीन वक्त है आप एक खास पहचान हासिल करने में काम्याब होंगे जो आपकी आमदनी का जरिया बन सकेगी दूसरों की जानिब से आपके काम की होसला फजाई की जाएगी बुरच दिलू इस बुरच से मुंसलिक अफराद एक बार किसी चीज़ के बारे में अपना नजरिया काइम कर लेते हैं तो इसको तबदील करना मुश्किल होता है ये अजम है जो आपको काम्याबी की तरफ ले जाता है आपको मश्वरा दिया जाता है ऐसे मुआमलात में ना पढ़ें जो के आपके लिए परिशानी का बाइस बन सकते हैं मुपत के मुआमलात में महतात रहें मुपत के मुआमलात में आपको अपने मुझूदा हलात के बारे में महतात रहना चाहिए मुस्तक्बिल के हवाले से सेल्ज और मार्किटिंग में काम करने वाले अफराद को मुख्तलिफ तरीके से सोचना चाहिए अपने मकसद को हासिल करने के लिए आप जो भी कोशिश कर रहे हैं वो काम्याब हो जाएगी बुरच हौथ आप की तवानाई काफी जьяदा रहेगी और जिसमानी तोर पर काफी ज्यादा मजबूत रहेंगे लकिन जहनी तोर पर इंतिशार का शिकार हो सकते हैं काम के सिंसले में आपको काफी ज्यादा प्रेशर का सामना करना पड़ सकता है लेकिन खुद को तवाजन में रखते हुए आप कामयाब हो सकते हैं इस बुरस से मुंसलिक अफराद काफी ज्यादा वक्त एक साथ गुजार सकेंगे तलाक याफता अफराद को एक बहतरीन साथी मिलने की तवक्को है मार्किटिंग करने वाले अफराद को खास तोर पर बेरून मुलक जाने के लिए कोशिशें करनी पड़ेंगे अपने मकसद के लिए आप जो भी कोशिश कर रहे हैं वो यकीनन आपके बिजिनस को उन्चाई पे ले जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगी हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारी नए आने वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल आस्टो ही लिंग को सब्सक्राइब कर ले अल्ला हापीस